राष्ट्रपति जो बाइडन ने 11 सितंबर से पहले किसी भी कीमत पर सभी सैनिकों को वापस बुलाने की बात कही थी, लेकिन अब काबुल में हुए आतंकी हमले में कई अमेरिकी सैनिकों की जान चली गई, जिसके बाद अमेरिकी राष्ट्रपति को अपने ही फैसले और प्लान पर फिर से विचार करना पड़ सकता है। Afghanistan से 31 अगस्त तक अपनी सेना वापसी का ऐलान कर चुके america के सामने बड़ा संकट पैदा हो गया है। राष्ट्रपति जो बाइडन ने 11 सितंबर से पहले किसी भी कीमत पर सभी सैनिकों को वापस बुलाने की बात कही थी, लेकिन अब काबुल में हुए आतंकी हमले में कई अमेरिकी सैनिकों की जान चली गई है, जिसके बाद अमेरिकी राष्ट्रपति को अपने ही फैसले और प्लान पर फिर से विचार करना पड़ सकता है। kabul airport पर हुए सीरियल ब्लास्ट में एक दर्जन से अधिक अमेरिकी सैनिकों की मौत हो गई है, जो एयरपोर्ट को कंट्रोल किए हुए थे। इस हमले के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने देश को संबोधित किया और आतंकियों को चुनौती देते हुए कहा कि हम हमला करने वालों को ढूंढ ढूंढ कर मारेंगे, किसी को छोड़ेंगे नहीं। ऐसे में अब ये भी सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या america ने एक बार फिर 31 अगस्त के बाद भी Afghanistan में रुकने का मन बना लिया है, क्योंकि अब सिर्फ रेस्क्यू ऑपरेशन की बात नहीं है, अब बात बदला लेने तक पहुंच गई है। काबुल में हुए आतंकी हमले के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने व्हाइट हाउस के सिचुएशन रूम में मीटिंग की। इसके बाद उन्होंने देश को संबोधित किया। जो बाइडन ने साफ किया कि हम तुम्हें भूलेंगे नहीं, हम कभी नहीं भूलेंगे, हम तुम्हें ढूंढेंगे और इस हमले की सजा देंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा कि उन्होंने अमेरिकी सेना से आतंकियों को मुंहतोड़ जवाब देने के ऑप्शन देने को कहा है। जो बाइडन ने अपने संबोधन में कहा कि हम आतंकियों को मुंहतोड़ जवाब देंगे, लेकिन इसका तरीका और समय हम खुद चुनेंगे। लेकिन मैं साफ कर देना चाहता हूं कि आईएसआईएस के आतंकी बिल्कुल भी जीतेंगे नहीं। kabul airport पर यह हमला तब हुआ जब america की Afghanistan छोड़ने की डेडलाइन तीन दिनों की दूरी पर है। ऐसे में अब ये सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या अब भी अमेरिकी सैनिक 31 अगस्त को ही kabul airport छोड़ देंगे, क्योंकि जो बाइडन ने अभी तक ये साफ किया है कि वे 20 साल से चली आ रही इस जंग को यहीं खत्म करना चाहते हैं, क्योंकि इसमें अमेरिकी सैनिकों का नुकसान है। हालांकि kabul airport पर 13 अमेरिकी सैनिकों के मारे जाने ने तस्वीर पूरी तरह से बदल दी है, क्योंकि अब america में भी जो बाइडन पर एक्शन का दबाव बन रहा है। अगर 31 अगस्त को अमेरिकी सैनिक पूरी तरह से काबुल छोड़ देते हैं तो घरेलू राजनीति के साथ-साथ वैश्विक राजनीति में भी जो बाइडन की छवि को नुकसान पहुंचेगा।
अगर जो बाइडन आतंकियों को खत्म करने की बात कर रहे हैं तो इसके लिए अमेरिकी सैनिकों का काबुल और Afghanistan के अन्य इलाकों में होना जरूरी है। यही कारण है कि अमेरिकी एक्सपर्ट भी इस बात की ओर संकेत दे रहे हैं कि 31 अगस्त के बाद भी america की मौजूदगी वहां पर रह सकती है। लेकिन जो बाइडन पहले भी कह चुके हैं कि रेस्क्यू ऑपरेशन को 31 अगस्त के बाद भी चलाया जा सकता है। ऐसे में अब हर किसी की नजरें अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन के फैसले पर टिकी हैं।